नमस्कार स्वागत है दोस्ते एक बार फिर से आपके अपने चैनल कंट्री व्लॉग पे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं एक रेजिडेंशियल कम कमर्शल प्लॉड और रोड भी ऐसा देख सकते हैं आप मेरे पीछे की 25 फुट का चोणा रोड ह है और पूरी कालोनी का एक तरह से मान के चलिए कि कमर्शल रोड होने वाला है अभी इस पर चहल पहल कम है थोड़ी आबादी इस तरफ कम है लेकिन अंदर अगर आप नजर डालेंगे तो खचाखच भरी आबादी है हम कहां पर हैं यह मैं आपको बताऊंगा कि देखिए ह हम कहां पर हैं आज बताइगी देते हैं सस्पेंच क्यूं रखना है हम खडये हैं फ्रेम नगर थाझ में नागलोही मैट्र इस्टेशन के पास और यह जो एरिया है क्योंकि प्रेमनगर बहुत बड़ा है और एक तरह से यह उनके चली कमर्शियल रोड है अभी थोड़ी पसाउड कम हैं लेकिन आप देख रहे हों कि लोगों का आना जाना लगा हुआ है ठीक है तो कमर्शियल रोड भी एक तरह के समान के चले किये हैं कालोरी में अंदर वहार आने जाने का में रस्ता है तो हमारा तो चलिए आज की वीडियो को सुरू करते हैं और आपको प्लॉट के दर्शन कराते हैं तो प्रीमित्रों देखिए आज आपको मैं बताव दूख पहले ही कि यहां की जो लोकेल्टी है यहां की जो लोकेशन यहां मैं की यह तो बहुत ही बनार कारवाई हो जाती तब चीजें आलगवाइब हो जाती夠 मेरा कहने का मतलब इता हुआ है जमिन देख रहे हैं यह कि लोग अगरे नगर अगर अगर का पारट यह व्लॉफ यप फे св सीरता है और मेरे पीछे देखें आपको बैक कैमरेस दिखाता हूं एक बार यह आप देखें यह जो है कि अंदर से आप देख सकते हैं कि यह रोड आ रहा है और आस पास पूरी कालो नहीं बसी पड़ी है यह पूरी की पूरी अगर नगर का ब्लॉक ही है यह और पूरी खचा-खचा अब यहां पर आबादी पूरी है सुविधा सारी आप देख सकते हैं सीवर भी डल चुका है और इसके साथ ही रोड भी बना हुआ है दुबारा से भी रोड बनेगा तो देखिए हर कालोनी की तरह इसका भी सारा काम हुआ पड़ा है और एक जो में चीज है जो मैं आपको बता दू कि ऐसी चोने रोड पर यानि कि 25 फूट के चोने रोड पर अगर आप रेजडेंशल प्लॉट भी खरीदेंगे ना देखिए गाडियों का आना जाना लगा हुआ है कालोनी से आने का में रस्ता है मुंड का जाने का यह है तो आप यहां पर अगर सिर्फ रेजडे यानि कि प्लॉट है मात्र 25,000 फूट में मिल जाएगा ताढ़ गज का प्लॉट है बिना समय के आप देखिए यह प्लॉट है अब आप कहेंगे भाई यहां तो सारा कच्राई दिख रहा है और इसका जो फूट है वह 14 फूट का ठीक है यह आपका 25 फूट का रोड हो गया और कमर्शिल मेमीः कि अब देख सकते हैं गाडियों का आना जाना लगा हुआ है ऐसा है की मतलब बस ऐसे ही बोल रहा है लोगों मैं गाड़ियों का ट्रैक का आना जाना है और इधर आप देख सकते हैं की भाही, चौणा रोड है और डिरेक्ट बहर निकलेगा, तो यह आ यह पड़ेगा 60 गज का प्लोट आपका और इधर से अगर आप माल लीजिए फ्यूटर में पूरी बस आउट हो जाती है तो आप बढ़ियां दुकान मकान बना सकते हैं सामने देखिए यह मां आपको बता दू कि सामने जो है जो रानिखरा डीपो में बता रहा था तो सामने जो एक वह दिपो है वहां से आपको बस मिल जाएगी ठीक है और रानिखरा डीपो के दर्श पीछे यह पूरी सरकारी लैंड में समझाता हूं आपको देखिए यह पूरी पूरी पानी भरावा आपको दिखाए दे रहे ना यह पूरी की पूरी लैंड डीडिय लैंड है और इदर से रोड आ रहे आपका जो अगर नगर से अंदर से आता है और जो combination है इता के बाиक रेंट को हिमेड हूट कैण Crush 505 को द holding K पूरी लेंड है और इस पर कानूनी कारवाई अब तक नहीं हुई है और यह सारा खाली पड़ावी डीडिये का है बस डीपो बगल में हैं तो आपको ज्यादा सोचना नहीं है कि भाई बस पकड़ने के लिए कहा जाएंगे और मुंड का कराला रोड यहां से मातर कुछ मीटर की दूरी पर है मतलब यहां इस प्लॉट से अगर हम देखें एक किलो मेटर एक जैक्टली मुंड का कराला रोड जहां से आपको बस मिल जाएगी और यहां से आपका मैट्रो लगबग धाई किलो मेटर के आसपास पड़ेगा लेकिन मैं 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 इसी जादा बोल रहा हूं लेकिन धुन्द थोड़ी तो आपको दिखाए नहीं दे रहा हूं जो दिखाए दे रहा हूं मेट्रो याड का ही याड है ठीक है मुंडका वाला जो अंडर पास के दोनों तरफ है और दोस्ते चीज़ बता दू आपको कि यहां पर दिल्ली जलबोर्ड की पाइप लाइन से सप्लाई थी लेकिन कम से कम 15 फूट नीचे होगे वह पाइप लाइन तो इसलिए उसमें गंदा पानी आता है यह जो पानी आना गंदा वह आता है उसमें तो इसलिए अभी 6 मह रह लेंगे आप को इशू नहीं है क्योंकि अभी जब तक पानी में सप्लाई नहीं आरी ना तब तक आप जो है टेंकर से काम चलाएंगे टेंकर आते हैं और आप यह में सोचे कि पाइप लाइन नहीं है है बकाते देखो लोगों ने कनेक्शन ले रखा है इसी के सामने न सब्सक्राइब को इसी लिए जो कोई रहा है जो को देख के रहेगा गा मतलब एक तो इसको 25 पूट का चोड़ा कमरेशल रोड मिल जाएगा दूसरा का है ज्यादा जब प्लौट का साइज भी के चौड़ाएं और इसमें यह मान के चलिए आपको पहली बतायता हूँ कम से कम 50,000 रुपे का इसमें आप भरत मानी है तो इनी सब कारण की वैसी प्रॉट सस्ता मिल रहा है और कोई कारण नहीं है कि एक तो दुबारा रोड बनी है न यह रोड कम से कम मेरे इसाफ से देखो आपको मैं हाइड दिखा रहा हूं मेरे इसाफ से कम से कम यह मान के चलिए कम स तो यही सब कारण है कि यह आपको थोड़ा सस्ता मिल रहा है इसके बावजूद इसमें भी हम आपका कुछ ना कुछ मान सम्मान करेंगे और आप आईए देखिए समझ में आती है प्रोपर्टी तो इस पर कारवाई करिए मिलते हैं भी नेक्स वीडियो में तब तक लेता ह बैंक्यू बबाए जै हिन्द जै भारत